नमस्कार दोस्तों, आपने देखा होगा पिछले दो तीन महीने से देश के अंदर hijab controversy बड़े पैमाने पर चल रही थी। इसकी शुरुआत होती है कर्नाटका के कुछ पीयू कॉलेज से, जहां पर जो hijab पहनकर लड़कियां आ रही थी उनके ऊपर बैन लगा दिया गया। फिर इसका जो पूरा प्रभाव है वो देश के कई हिस्सों में आपको देखने को मिला था। फाइनली इसका जो जजमेंट है, मतलब कि जो पूरा मामला है वो कर्नाटका हाईकोर्ट गया था और उसको लेकर आज जजमेंट आया और जजमेंट के अंदर आप देख सकते हो कर्नाटका हाईकोर्ट ने अपहोल्ड किया है hijab ban को। जी हां, कर्नाटका हाईकोर्ट ने कहा है कि सरकार के द्वारा hijab ban जो लगाया गया है उसके बारे में यहां पर हम डिटेल से चर्चा करेंगे, लेकिन उन्होंने कह दिया है कि ये बैन जो है वो सही है और ये रिलीजियस प्रैक्टिस के अंदर नहीं आता है, मतलब इस्लामिक फेथ के रिलीजियस प्रैक्टिस में नहीं आता। एक बहुत बड़ा जजमेंट मैं कहूंगा जिसका आगे चलकर काफी सारे इंपैक्ट हो सकते हैं, कई सारे आगे आने वाले जो जजमेंट है उसके ऊपर इंपैक्ट आ सकता है। काफी कुछ जानने को इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है आपको, कोई भी exam की अगर आप तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपीएससी, जुडिशरी, बैंकिंग, सब कुछ आपको हमारे study iq ऐप पर मिल जाएगा और वहां पर आप कोड इस्तेमाल कर सकते हैं अंकित थर्टी थ्री। और अब तो जो स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कोर्स है वो भी आपको अवेलेबल है ऐप पर और वेबसाइट पर। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम देखेंगे अभी एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। जैसा मैंने बताया, कर्नाटका हाईकोर्ट ने यहां पर जजमेंट दिया और यह कहा है कि जो hijab पहनना हुआ वो इस्लामिक फेथ के एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस में नहीं आता है। क्योंकि आपको समझना है, जब कोर्ट के द्वारा रिलीजन को लेकर कोई भी केस चलता है, उसके ऊपर हियरिंग होती है, तो कोर्ट यहां पर देखने की कोशिश करती है कि क्या वो रिलीजन के अंदर एसेंशियल प्रैक्टिस है कि नहीं है। मतलब अगर वो रिलीजन से जुड़ा हुआ है पूरी तरह से, वो जरूरी है, बिना उसके रिलीजन पूरा नहीं हो सकता, तो डेफिनेट सी बात है वो हमारे संविधान के अंदर प्रोटेक्टेड रहता है। और ये प्रोटेक्टेड रहता है अंदर आर्टिकल 25, जो आर्टिकल 25 है फंडामेंटल राइट्स का, उसके अंदर बोला गया है कि जितने भी रिलीजन है देश के अंदर, उनके जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं वो प्रोटेक्टेड रहेंगे, चाहे स्टेट हो गया चाहे कोई भी इंडिविजुअल हो गया, वो उससे नहीं छीन सकता। अब क्योंकि यहां पर hijab पहनना एक प्रकार से संविधान के अंदर वो प्रोटेक्टेड नहीं है, इसलिए उसके ऊपर बैन को सही ठहराया गया है कर्नाटका हाईकोर्ट के द्वारा। तो इसको हम पहले थोड़ा सा देखते हैं, ये कंट्रोवर्सी थी कि आपको याद होगा जो गवर्नमेंट पीयू कॉलेज थे कर्नाटका के अंदर, वहां पर जो लड़कियां हैं वो हेड स्कार्फ पहनकर आ रही थी, जो hijab पहनकर आ रही थी। आपको पता ही होगा डिफरेंस जो है, hijab कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है, जो चेहरा है वो दिखता है, बाकी के जो बॉडी पार्ट्स हैं वो ढके रहते हैं। इसके अलावा निकाब हो गया, बुर्का तो पूरी तरह से ढक जाता है, बॉडी का कोई पार्ट नहीं दिखता है। तो हुआ क्या कि कर्नाटका के अंदर जो प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज है, पीयू कॉलेज का मतलब होता है कि वहां पर उसको इलेवेंथ और ट्वेल्थ कहते हैं, ठीक है, हमारे यहाँ पर इलेवेंथ ट्वेल्थ है जैसे नॉर्थ इंडिया वगैरह साइड जो है, बाकी वहां पर जो है आपका इसको पीयू कॉलेज कहा जाता है। तो बेसिकली जो लड़कियां हैं उन्होंने इसको कंटेंट किया और पिटिशंस फाइल कर दिया कर्नाटका हाई कोर्ट के अंदर, और उन्होंने बेसिकली चैलेंज किया कि गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर इसको डिनाई करना एक प्रकार से हमारे संवैधानिक अधिकार को छीना जा रहा है। तो सबसे पहले जो मैटर है वो क्या हुआ कि कर्नाटका हाई कोर्ट के अंदर जो सिंगल बेंच है जिसकी सुनवाई कर रहे थे जस्टिस कृष्णा एस दीक्षित, उनके पास गया, लेकिन उन्होंने इसका निर्णय लिया कि ये जो पूरा मामला है काफी बड़ा है, इसका इंपैक्ट बहुत बड़ा होगा, इसकी वजह से हम इसको जो लार्जर बेंच है, जो फुल बेंच जिसको कहा जाता है तीन जजों की, हम उसको वहां पर सेंड करते हैं। तो फाइनली जो मामला है वो फुल बेंच में चला गया, जिसके अंदर आप देख सकते हो जो चीफ जस्टिस हैं ऋतु राज अवस्थी, उनके पास था, जस्टिस कृष्णा एस दीक्षित हो गए और जस्टिस जे एम काजी, वो इस पूरे पिटीशंस की सुनवाई कर रहे थे और करीब ग्यारह दिन तक इसका आर्गुमेंट चला था और फाइनली ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी को जो जजमेंट है उसको रिजर्व कर लिया गया था। तो आज क्या हुआ है कि जजमेंट की सुनवाई, मतलब कि जजमेंट यहां पर बताया गया है कि क्या फाइनल निर्णय है। और इसमें आप ये भी देख पाओगे कि जो कई सारे सीनियर एडवोकेट्स हैं वो पेटिशनर्स के तौर पर आए थे, मतलब कि जो गर्ल्स के द्वारा पिटीशन डाला गया था उनका समर्थन कर, कर रहे थे, उनको पिटिशनर्स कहा जाता है। और दूसरी तरफ यहां पर सरकार थी, मतलब कर्नाटका गवर्नमेंट थी, और कर्नाटका गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कौन करेगा, जाहिर सी बात है जो एडवोकेट जनरल है। जैसे आपने देखा होगा सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट किया जाता है अटॉर्नी जनरल के द्वारा, उसी प्रकार से किसी भी राज्य सरकार को रिप्रेजेंट किया जाता है उनके एडवोकेट जनरल के द्वारा। तो दोनों तरफ आपको देखने को मिल रहा था। इसके अलावा जो कॉलेज के जो कमिटीज वगैरह हैं उनको भी रिप्रेजेंटेशन था, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन सिंपली यहां पर आप देख सकते हो कोर्ट के सामने जो सबसे बड़ा प्रश्न था वो यही था कि क्या जो hijab पहनना हुआ, क्या वो इस्लाम के अंदर एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस के अंदर आता है कि नहीं आता है, और अगर आता है या फिर नहीं भी आता है तो क्या राज्य जो है, राज्य सरकार उसमें किसी प्रकार का हस्तक्षेप कर सकती है। इसके अलावा कोर्ट को एक और निर्णय ये लेना था कि क्या ये राइट टू एक्सप्रेशन के अंदर आता है कि नहीं। आपको पता होगा हमारे हमारे यहाँ पर जो संविधान है उसके अंदर जो आर्टिकल नाइनटीन है वो कहता है राइट टू फ्रीडम। तो राइट टू फ्रीडम में बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, लेकिन उसी के अंदर आर्टिकल नाइनटीन क्लॉज टू है जो कि कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाता है। तो क्या ये आर्टिकल नाइनटीन के अंदर आता है कि नहीं आता है, वो भी यहां पर देखा गया। साथ ही साथ पिटीशन के द्वारा यहां पर एक और चीज बोली गई कि गवर्नमेंट ने ऑर्डर दिया था फिफ्थ ऑफ फरवरी को और hijab के ऊपर बैन लगा दिया था, तो क्या ये जो बैन है क्या वो आर्टिकल ट्वेंटी फाइव का वॉयलेशन है कि नहीं है, ये सारी चीजों को देखना था कर्नाटका हाई कोर्ट को। और इसके अलावा एक और ये आखिरी में क्वेश्चन ये था कि जो ड्रेस कोड लाया गया है कॉलेज डेवलपमेंट कमिटीज के द्वारा, मतलब कॉलेज ने ये कह दिया कि आपको ये ड्रेस कोड पहनकर आना होगा, तो क्या ये सही है कि नहीं सही है, क्या कॉलेज डेवलपमेंट कमिटीज पर क्या कोई एक्शन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि कर्नाटका हाई कोर्ट ने एक इंटरिम ऑर्डर पास कर दिया था और ये कह दिया था कि किसी भी पर्सन को किसी भी प्रकार का जो रिलीजियस क्लोथ्स है वो पहनना अलाउड नहीं है क्लासरूम में, क्योंकि आपने देखा होगा hijab जब पहन कर आ रहे थे तो दूसरी तरफ यहां पर जो हिंदू धर्म के लोग हैं उन्होंने आपने देखा होगा जो सैफरन कलर है, इस तरह का जो स्कार्फ वगैरह है वो पहन के आने लगे, तो एक प्रकार से टसल देखने को मिल रहा था। एंड I am sure कि आपने उस समय ये सारी चीजें देखी होंगी। अब हम आते हैं कि दोनों तरफ का आर्ग्यूमेंट क्या था। एक तरफ पेटिशनर्स मतलब कि गर्ल्स की तरफ से यहां पर जो पिटीशन डाला गया था उसमें जो एडवोकेट्स हैं उनका क्या कहना था। देखिए, सबसे पहले उनका कहना था कि hijab बिल्कुल ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है और कुछ घंटे के लिए भी इसको सस्पेंड करना, मतलब ये कहने देना कि स्कूल के अंदर आप इसको नहीं पहन सकते, ये एक प्रकार से जो Muslim कम्युनिटी की फेथ है उसको अंडरमाइन करना हुआ और जो फंडामेंटल राइट दिया गया है आर्टिकल 19 और 25 में उसका उल्लंघन हो रहा है, ऐसा यहां पर बताया गया। अब इसको देखते हुए यहां पर जो पिटिशनर्स हैं उन्होंने कुछ जजमेंट को दिया, मतलब जजमेंट के बारे में बताया, जैसे कि साउथ अफ्रीका के अंदर यहां पर एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के द्वारा, मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड जो जजमेंट होते हैं उसको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कहते हैं। तो साउथ अफ्रीका के अंदर एक जजमेंट था, मैं आपको बताता हूं, उसमें हुआ क्या था कि साउथ इंडिया से एक गर्ल थी जो कि नोज रिंग पहनती थी, नाक में जो बाली होती है उसको पहनती थी, तो उसको लेकर पिटीशन चला गया था साउथ अफ्रीका में। तो साउथ अफ्रीका में जो कोर्ट है उन्होंने इसको सही ठहराया था कि जो हिंदू गर्ल है वो नोज जो रिंग है उसको पहन सकती है, आप उसके राइट को नहीं छीन सकते। तो ये आर्गुमेंट दिया गया था पेटिशनर्स के द्वारा। इसके अलावा उनका यह भी कहना था कि केंद्रीय विद्यालय के अंदर तो ये अलाउड होता है, तो यहां पर स्टेट जो है वो जो गर्ल्स का राइट है वो नहीं छीन सकती। इसके अलावा पेटिशनर्स का यह भी कहना था कि आर्मी में अगर हम देखें, इंडियन आर्मी में, तो वहां पर जो सिख समुदाय से जो लोग होते हैं वो टर्बन पहन सकते हैं, तो जब वो ये लोग पहन सकते हैं तो स्कूल के अंदर गर्ल्स को hijab क्यों नहीं पहनने दिया जा रहा है। तो ये पेटिशनर्स का बेसिक आर्ग्यूमेंट था। दूसरी तरफ गवर्नमेंट यहां पर अपोजिट आर्ग्यूमेंट दे रही थी। जो एडवोकेट जनरल है बेसिकली उन्होंने ये कहा कि hijab पहनना एक प्रकार से एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस के अंदर नहीं आता है, ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को वायलेट नहीं करता है आर्टिकल 19 में। और सरकार ने जो भी यहां पर डिसीजन दिया था फिफ्थ ऑफ फरवरी में, जो नोटिफिकेशन जारी किया था मैंने आपको बताया, वो अकॉर्डिंग है एज पर एजुकेशन एक्ट, जो भी एजुकेशन एक्ट है देश के अंदर उसके अकॉर्डिंगली हमने ये नोटिफिकेशन जारी किया था। और इसके अलावा सरकार ने, राज्य सरकार ने एक और आर्ग्यूमेंट दिया कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ऑलरेडी इसको लेकर आर्ग्यूमेंट हो गया है, दैट इज सबरीमाला जजमेंट आपको याद होगा। तो यहां पर राज्य सरकार ने यह कहा कि hijab पहनना या ना पहनना ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी और इंडिविजुअल डिग्निटी को लेकर टेस्ट नहीं हो सकता, मतलब कि कोर्ट इसके अंदर आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकता कि क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी के अंदर आएगा, इंडिविजुअल डिग्निटी के अंदर आएगा कि नहीं आएगा। इसको लेकर ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दे चुके हैं। तो स्टेट का आर्गुमेंट यहां पर अपोजिट था कि ये religious essential, essential religious practice के अंदर नहीं आता है। तो आई होप कि दोनों चीज आप समझ गए होंगे क्या क्या कहना था। अब फाइनली अब हम जजमेंट पर आते हैं। देखो आज जजमेंट के सुन, आज जो है जजमेंट अनाउंस किया गया है। देखो इसकी डिटेल्ड कॉपी तो अभी थोड़ा बाद में आएगा, लेकिन जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इस जजमेंट को सुनाया, ठीक है, और उन्होंने सबसे पहले यह कहा कि हम चार क्वेश्चंस को एक प्रकार से आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं। चार क्वेश्चन हमारे सामने हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने था कि क्या ये आर्टिकल 25 के अंदर प्रोटेक्टेड है कि नहीं है, मतलब जो hijab पहना हुआ क्या ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस में आता है कि नहीं आता है। दूसरा क्वेश्चन यहां पर जो आंसर करना था वो ये था कि अगर स्कूल यहां पर यूनिफॉर्म के लिए बोलती है, कहती है कि आपको यूनिफॉर्म पहनना पड़ेगा, स्टूडेंट्स को बोलती है, तो क्या ये उनके राइट्स का उल्लंघन है, दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन ये था कि जो फिफ्थ ऑफ फरवरी को सरकार ने नोटिफिकेशन जारी किया था, क्या ये वॉयलेट करता है आर्टिकल 14 को और आर्टिकल 15 को। और फाइनली चौथा क्वेश्चन यहां पर यह आंसर करना था कि जो कॉलेज अथॉरिटीज हैं क्या उनके ऊपर किसी प्रकार का एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि उन्होंने गर्ल्स को hijab पहनकर अलाउ नहीं किया क्लासरूम्स में, ठीक है। और इसी को लेकर यहां पर एक एक करके आंसर किया उन्होंने, जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने ये कहा कि सबसे पहले तो ये रिलीजियस, एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस में नहीं आता है इस्लामिक फेथ के। अब देखो ये कौन-कौन से तर्क होंगे क्या नहीं होंगे वो अभी थोड़ा सा आगे जाकर पता चलेगा, जब एक दो दिन में इसके जो रे-, जो डिटेल में जो इसकी एनालिसिस की जाएगी, जब वो सारी चीजें होंगी तब वो चीज हम देखेंगे। फिर जो दूसरा क्वेश्चन था कि यहां पर कि जो स्कूल यूनिफॉर्म है क्या ये सही है कि नहीं है, क्या स्कूल किसी प्रकार का यूनिफॉर्म को यहां पर एसेंशियल कर सकता है कि नहीं कर सकता है, तो बिल्कुल कर सकता है। यहां पर कोर्ट का यह जजमेंट था कि ये रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस के अंदर आता है, ये कॉन्स्टिट्यूशनली परमिसेबल है। आप ये नहीं कह सकते कि कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर हमें hijab पहनना है तो वही पहनना होगा। अगर स्कूल ने कहा है कि आपको ये ड्रेस कोड फॉलो करना है तो आपको वो ड्रेस कोड फॉलो करना होगा। अब इन दोनों चीज के आधार पर फाइनली यहां पर कोर्ट ने यह कहा कि जो फिफ्थ फरवरी का जो नोटिफिकेशन था सरकार का वो सही है, वो किसी चीज को वॉयलेट नहीं कर रहा है और किसी प्रकार का डिसिप्लिनरी एक्शन नहीं लिया जाएगा स्कूल्स के ऊपर और कॉलेजेस के ऊपर। तो जितने भी यहां पर पिटीशंस डाले गए थे, रिट पिटीशंस, ठीक है, वो रिट पिटीशंस को खारिज कर दिया गया है पूरी तरह से कर्नाटका हाई कोर्ट के द्वारा। अब देखना होगा कि क्या ये जो पूरा जजमेंट है इसको लेकर फर्दर सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसकी सुनवाई होती है नहीं होती है, बट अभी के लिए जो पूरा मामला है आपको आई होप कि समझ में आ गया होगा क्या चीज था। जाने से पहले, क्योंकि अभी मैंने रिट पिटीशन की बात की, आपको पता होगा भारत के अंदर पांच तरीके के रिट पिटीशंस इशू किए जा सकते हैं बाई इधर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। ध्यान रखना है जो रिट पिटीशंस होता है वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ही इशू कर सकता है। तो आपको बताना है कि कौन सा ऐसा रिट पिटीशन है इनमें से जो कि दोनों के अगेंस्ट दिया जा सकता है, दोनों दैट इज पब्लिक अथॉरिटीज और प्राइवेट इंडिविजुअल्स, इनमें से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली यूज दिस कोड, क्योंकि यहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.